मारत लाइन रज बोदरा सखी पड़ी जाता गाल में दोदरा सखी आपके अपकमिन प्रोजेक्ट क्या-क्या है कौन-कौन से गीत आने वाले हैं मेरा भी बहुत सारा गाना आने वाला है आप लोग के बीच में तो जब आएगा तो बताएं जाएगा तो सुने लेगा जो सोशल मेडिया पाप प्रमोशन करना जाएगा यह गीत आभी अमारा रिलीज होगा तो आप लोग के बीच में अब ना लगाई वुक जरा सखी क्या हूं क्या सटाइब नाहीं पजरा सखी मारत लाइन रज बोदरा सखी पड़ी जाता गाल में दोदरा सखी मारत लाइन रज बोदरा सखी पड़ी जाता गाल में दोदरा सखी छुवेला चाहेला गोरे गोरे गाल के मांगेला दिलूरू मालू बीचा के मारत लाइन रज बोदरा सखी पड़ी जाता गाल में दोदरा सखी रागनी जी अब आप अपने एक समाज से जो अपने बस्ती से निकल करके आप बहुत दूर आ चुकी है तो आप अपने गाउं अपने समाज के बारे में क्या बदलाव देखना चाहते हैं किस तरह की चीज़ हो हमारे गाउं में बदलाव और किस तरह की चीज़ याद लिखते हैं। मुझे इतना उत चीज का मुझे मालूम नहीं है। इससे भी तो मेरे गावं की जितने लोग हैं अगल बगल में बहुत अच्छे आदमी हैं। बहुत नेक आदमी हैं। सपोर्ट करते हैं हम लोग को हर बेज साव लोग कोई चीज में। आपके गावं के बस्ती में कई लोगों से जानगादी हांसिल की कई लोग पढ़े लिखे नहीं हैं। तो क्या लगता है कि उनको पढ़ना चाहिए। स्कूल भेजना चाहिए। आप भी नहीं पढ़ी हो। बदला होना चाहिए। नहीं में बोलना चाहूंगे हम लोग के जितनी उमर की लड़किया हैं लड़के हैं अब तो पढ़ पाएंगे नहीं हम जैसे हम भी नहीं पढ़े लिखे हैं आने वाले पीडियों में मेरी छोटी वाली भती जी का आप लोग इंटेव्यू लिये हैं उसको हम लोग पढ़ा रहे हैं कि उसके भी आगे जीवन में चलके हम लोग के जैसे नहीं जिलना पड़े हर सब को नहीं समझ पाते हम लोग तो वही सोच रहे हैं कि आगे चलके भाई हुआ भतीजा हुआ भतीजी हुई आगे चलके होंगे लोग तो उन लोग को हम लोग एकडम पढ़ाएंगे लिखाएंगे उन लोग को उस लाइक बनाए जाएगा हम लोग तो नहीं बने प्यार है दुलार है पबलिक का आज यहां पर हैं अगर जो नहीं रहता तो कहां रह पाते हैं क्या बात है यह थी रागनी विश्कर्मा जो आज कल सोचल मीडिया पर खूप ट्रेंट कर रही है अभी हाल इमें खेसारी लाल यादव से मिलकर आई हैं जल्दी खेसारी लाल यादव के साथ इनका गाना भी आया तो आपको यह इंटर्विव कैसा लगा हमें लाइक कमेंट सेयर करके जरूर बताएं